नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। यूपी मतलब बवाल, स्पेशली यूपी बेसिक मतलब महाबवाल। यहाँ पर कोई भी परीक्षा हो, नियुक्ति हो, कुछ भी हो, बिना कोर्ट में गए वो आज तक ना निकली है और ना आज निकल पाई है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में अतिरिक्त नियुक्ति नहीं कर सकते हैं, ये हाई कोर्ट का आदेश आ गया है। और जो 6800 अभ्यर्थी जो थे उनकी जो सूची है वो अब अटक गई है। भर्ती में ये नया मोड़ आ गया है। सरकार ने, आपको पता होगा कि 6800 अलग से फिर से भर्ती करने के लिए एक आदेश निकाला था और उसमें लिस्ट भी आ गई थी, परंतु कोर्ट में जाके ये मामला फिर से फंस गया है। फटाफट न्यूज़ पढ़ लेते हैं। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती जो थी मामले में एक नया मोड़ आ गया है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने लखनऊ पीठ ने कहा है कि वर्ष 2018 में विज्ञापित उनहत्तर हज़ार रिक्तियों के अतिरिक्त बिना विज्ञापन के एक भी नियुक्ति नहीं की जा सकती। प्रदेश सरकार ने 5 जनवरी को 6800 अभ्यर्थियों की एक अतिरिक्त चयन सूची जारी करने का निर्णय किया था। इस सूची को हाई कोर्ट में चुनौती दी गई थी। न्यायमूर्ति राजन राजन रॉय ने यह अंतरिम आदेश भर्ती भारती पटेल व पाँच अन्य अभ्यर्थियों द्वारा दायर एक याचिका पर सुप्रीम कोर्ट के आदेश का हवाला देते हुए दिया। शीर्ष कोर्ट ने कहा कि 1 दिसंबर 2018 को विज्ञापित पद से अधिक नियुक्ति नहीं दी जानी चाहिए। हाई कोर्ट ने कहा कि अब यह राज्य को तय करना है कि उसे इस मामले में क्या करना है, क्योंकि यह दिलचस्प स्थिति राज्य ने पैदा की है। लेकिन एक बात बहुत स्पष्ट है कि उनहत्तर हज़ार रिक्तियों से अधिक एक भी नियुक्ति नहीं की जा सकती। अतिरिक्त नियुक्तियों पर रोक लगाते लगाते हुए कोर्ट ने वर्तमान मामले में पेडेंसी के बारे में दो प्रमुख अखबारी अखबारों में प्रकाशन कराने का भी निर्देश दिया है, क्योंकि इसमें काफ़ी लोगों के हित शामिल हैं। याचिकाकर्ता ने 6800 अभ्यर्थियों की अतिरिक्त सूची को कानून की मंशा के खिलाफ बताया था। तो अब फिर से फंसने वाला है ये पेंच। लेकिन हालाँकि अगर मैं अपना वर्डिक्ट इस मुद्दे पर देना चाहूँ तो मैं ये कहूँगा कि जो नोटिफिकेशन होता है, नोटिफिकेशन में एक शब्द लिखा होता है कि जो नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ हैं वो कभी भी घटाई या बढ़ाई जा सकती हैं। अगर ऐसा प्रदर्शित नोटिफिकेशन में था तो ये मामला बहुत दिन तक नहीं खिंचेगा, और बहुत दिन तक खिंचेगा भी अगर तो अंत में सरकार की तरफ ही इसमें जीत होगी। और एक बात, सरकार के 90 परसेंट जो भी फैसले होते हैं उसको वो डिफेंड करना कोर्ट में बहुत अच्छे से जानती है। किस तरीके से वो उसको डिफेंड कर सकते हैं, क्योंकि जब अधिकारी कोई चीज़ करते हैं तो उसके लिए उनको पता होता है कि जो अभ्यर्थी हैं वो ज़रूर कोर्ट जाएँगे, तो वो इसका तोड़ पहले से ढूंढ के रखते हैं। अब देखने वाली बात होगी कि सरकार इस पे क्या करती है। पीएनपी के जो अधिकारी हैं जिन्होंने ये 6800 के लिए अलग से विज्ञप्ति निकाली थी, उनका क्या कहना है या फिर वो इस पे क्या करते हैं, क्योंकि अब तो फिलहाल ही जा चुका है कोर्ट में मामला।
तो अब ना तो ये सरकार के नाम अधीन है, ना ये पीएनपी के अधीन है, अब ये कोर्ट के अधीन रहेगा मामला। और जब तक कोर्ट संतुष्ट नहीं होती तब तक ये मामला खिंचने वाला है। और आपको एक बात भली भांति पता है कि अगर कोई भी मामला कोर्ट में जाता है तो सिंगल बेंच के बाद डबल बेंच का मुंह देखना एक तरीके से निन्यानवे प्रतिशत तय होता है। लंबा जा सकता है मामला, लेकिन उम्मीद है कि जीत सरकार की होगी, क्योंकि सरकारी अधिकारी जो भी नए निर्णय लेते हैं तो वो दोनों पक्षों को सोच के ही लेते हैं। अब देखते हैं क्या होता है, क्या वो दस परसेंट में जाता है ये केस जिसमें सरकार हारती है, या फिर से ये उन नब्बे परसेंट में जाके जुड़ जाएगा जो हमेशा सरकारें जीतती हैं। जो भी होगा सबसे पहले आपको इस न्यूज़ चैनल से खबर मिल जाएगी। कोई भी न्यूज़ चैनल जो बेसिक से यूपी टेट, सुपर टेट और आप लोगों से सम्मिलित है, पाने के लिए इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि सबसे पहले न्यूज़ आपके पास पहुंचे। Thank you and have a nice day.